नमस्कार दोस्तों, नवंबर 2018 में John Allen Chau नाम के एक 26 साल के अमेरिकन मिशनरी जो फैसला करते हैं कि वो इलीगल तरह से इंडिया के North sentinel Island पर जाएंगे। इस आइलैंड पर रहने वाले लोग लोगों को हम आखिरी अनकॉन्टेक्टेबल ट्राइब्स कहते हैं, कह सकते हैं, यानी कि इन्हें बाहर की दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता। ये एक तरह से आइसोलेटेड तौर पे रह रहे हैं। इस आइलैंड पर रहने वाले लोगों को हम North sentinel Island ट्राइब्स कह सकते हैं। जॉन पास वाले आइलैंड पर पहुंचकर वहां के एक लोकल मछुआरे को पच्चीस हज़ार रुपये का रिश्वत देते हैं और उसे मना लेते हैं कि वो उसे उस आइलैंड पर छोड़कर आए। चौदह नवंबर 2018 को वह जॉन और वह मछुआरा रात को निकलते हैं ताकि कोस्ट गार्ड उन्हें देख ना सके। अपने साथ वो एक गोप्रो, कुछ सूखी मछलियाँ, एक फुटबॉल और एक बाइबल लेके आए हैं ताकि वो जो चीज़ जो वो ट्राइब्स को गिफ्ट के तौर पे दे सकें। 15 नवंबर 2018 के सुबह जैसे ही वो आइलैंड के करीब पहुंचते हैं तो वो उस मछुआरे को कहते हैं कि आप यहीं रुकिए, यहाँ आगे का सफ़र मैं अपने कायक पे करूँगा। कायक एक तरह की छोटी बोट होती है, आप लोग को पिक्चर में दिख रहा होगा। ये जब कायक से बीच के करीब पहुंचते हैं तो उन्हें दिखता है कि कुछ लोग बीच के किनारे टहल रहे हैं और कुछ कई सारे घर दिखते हैं और कुछ लोग हाथों में तीर धनुष लिए हुए उनके उनके ओर आ रहे हैं। जॉन उन्हें देखकर कहते हैं, hello, my name is John, I love you and Jesus loves you. Jesus Christ Jesus Christ gives me authority to come here. लीजिए, मैं आपके लिए कुछ खाना ले आया हूँ। तभी दो आदमी जॉन को मारने के लिए रेडी हो जाते हैं। तो जॉन पैनिक में वापस मुड़ जाते हैं। कुछ घंटे बाद जॉन दोबारा ट्राई करते हैं, लेकिन इस बार वो आइलैंड के North छोर पर जाते हैं। North छोर पर जाते ही उन्हें दूर से दिखता है कि कुछ सेंटिनल्स ट्राइब इन्हें देखकर अपने ही भाषा में चिल्ला रहे हैं। हालांकि जॉन को उनकी भाषा समझ में नहीं आती है, लेकिन जो भी उन्हें समझ में आता है वो उसे दोहराने लगते हैं। जॉन ट्राइब्स के धीरे धीरे करीब जाकर जो वो गिफ्ट लाए थे, फुटबॉल, बाइबल, फिशेस, वो नीचे ज़मीन पे धीरे धीरे रखने लगते हैं। इस बार एक बच्चा और एक यंग लड़की हाथ में तीर तीर लिए खड़ी थी। जॉन अपनी कायक से उतर एक छोटे बच्चे से बात करने के लिए आगे बढ़ते हैं। तभी पीछे से एक एक ट्राइब उनका उनकी कायक को चुरा लेता है।
और वो जॉन बच्चे को बाइबल से कुछ समझाने की कोशिश करते हैं, पर बच्चा उन तीर उनकी छाती की ओर करके तीर चला देता है, पर भाग्य से तीर जो होती है वो बाइबल से टकरा जाती है और जॉन इस एक बार फिर बच जाते हैं। और जॉन यहाँ पे फिर पैनिक होकर भागने की कोशिश करते हैं। हालांकि इनकी कायक चोरी हो गई थी, फिर भी ये किसी तरह से तैर कर ये वापस बोट पर मछुआरे के पास पहुंचते हैं। रात को वापस जाने के बाद वो अपनी डायरी में लिखते हैं, Lord, is this island Satan last stronghold? Is this island fully of full of monster? यहाँ पर इन लोगों यहाँ पर इन लोगों ने जीसस का नाम तक नहीं सुना। आगे वो अपनी डायरी में लिखते हैं, I don't want to die, I should go back, Lord I don't want to die. 16 नवंबर 2018 वो फिर डिसाइड करते हैं कि एक बार मैं फिर जाऊंगा उस आइलैंड पर, लेकिन इस बार वो वापस नहीं आते हैं। लोकल मछुआरा जो उनके साथ गया था वो देखता है कि कुछ सेंटिनल ट्राइब्स एक बॉडी को बरी कर रहे हैं, यानी दफना रहे हैं। कपड़े देखकर लगता है John chau की ही बॉडी, तो मछुआरा मान लेता है कि John chau को मार दिया गया है।